Guys, क्या आपको पता है कि आजकल के मकान इतनी जल्दी टूटने लगते हैं और उनमें क्रैक्स आ जाते हैं? तो क्या आप इसका कारण आपको पता है? तो चलिए मैं बताता हूँ आपको। तब तक के लिए आपको बस करना यही है कि आप मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा लें ताकि कोई भी वीडियो का नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। तो गाइस, इसका एक सिंपल सा कारण ये है कि पहले सीमेंट नहीं होता था तो सीमेंट की जगह पे चूने का यूज़ किया जाता था। अगर चूने की हम लाइफ की बात करें तो कम से कम उसकी पाँच सौ से पंद्रह सौ साल उसकी एज होती है। अगर मैक्सिमम की बात करें तो लगभग पाँच हज़ार साल होती है। अगर सीमेंट की बात करें तो क्रैक को आधार रखते हुए सीमेंट की लाइफ एक से पाँच साल होती है। अगर एकदम खंड खंड टूटने का देखें तो उसकी लाइफ लगभग सौ साल तक मानी जाती है। दोस्तों, आजकल के मकान इसलिए ज़्यादा नहीं चल पाते क्योंकि आजकल नई नई तकनीकें आ गई हैं, तो हमने बहुत ज़्यादा तरक्की कर ली है। अगर चूने से बने मकानों के बारे में और बताऊं तो चूने के मकानों में गर्मी सबसे कम लगती है। इसका एक कारण ये होता है कि चूने की बनी दीवारों से सनलाइट रिफ्लेक्ट हो जाती है, यानी प्रकाश का परावर्तन हो जाता है, जिससे गर्मी अंदर नहीं आती। और गाइज़, आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि अगली आने वाली वीडियो को आप मिस ना कर पाएँ। Thanks for watching.